पैसा है तो लड़कियां तुरंट I love you कहती है। कुछ हम जैसे हैं जो दुख भोग रहे हैं। अगर पैसा होगा तो बुड़ापे में घर से नहीं निकाले जानेगे। इतना रही है एक लड़की। क्या जुल्फों को सवारा है किसीने। शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। अगर ये वाफ भीजाने वाफ भीजाने तो ग्री ग्यांथ निकाले जाने जाने ये दो में आपका दो शेलेश लोड़ाश और आप सोच रहे होंगा कि मेरे साथ ये दो खुबसूरत बच्चियां कौन हैं? यहे हमारा भविश्य, यहे विश्व का भविश्य, यहे आने वाला कल, यहे मस्तकबिल की मुस्कुराहिट, यहे भविश्य की हसी, यहे जिनके कंथों पर आने वाली दुन्या चेति आज हमारी परंपराओं के अनुसार हमारा नव वर्ष प्रारंब हो रहा है और हमारा नया साथ हमारी इस प्ढ़ी के साथ हम वाभीवा के इस मेवार स्पेशल इस दिवाली स्पेशल इस उदैपुर स्पेशल के इस खुबसूरत सुथी पहले स्के जनाना महल में इस प्ढ़ी के साथ हमारे नए वर्ष की शुरुवात करना चाहते हैं हमारी परंपराओं का नया वर्ष यह आने वाली पीड़ी की ये दो भविश्य की आशा हैं मेरे दाई और मो लक्षिका कुमारी मेवार मेरे बाई और प्रानेश्वरी कुमारी मेवार ठिका है कल का भविश्य हमारी इस पीड़ी पे आए इनके साथ आज हम य प्रासिक खूबसूरत सिटी पैलेस के इस जनाना महल में करें मैं आप दूनों से मोलक्षिका और प्राणश्वरी मैं आप से निवेदन करना चाहता हूँ कि आप इस दीप को प्रज्वनीद करें आएं आओ दो मोलक्षिका जोड़ार टालिया तालिया हमें नहीं चाहिए ये दीप जो प्रज्वित हुआ है ये दीप सिर्फ आशा और विश्वास का ही नहीं है ये दीप संभावनाओं का है ये दीप आने वाली उस प्लिडी का है ये दीप कलके हिंदुस्तान का है और सारी दुनिया को ये बताने वाला है हमारी परंपराएं जो न जाने है चिरकाल से चली आ रही है जब से धर्ती बनी और हम हमारी परंपराओं के पोशक हैं और बहुत बहुत धनेवाद महारणा मेवार चरिटेबल ट्रस्ट का जिनके लिए कला और कविता की परंपरा इतनी महत्पून है कि उन्होंने अपना पूरा रिदय खोलके पूरा दिल खोलके ये पूरा सिटी पहले समय दे दिया कि हिंदी का विता के लिए अगर कोई कारिक्रम हो तो हम आगे बढ़ चड़के उसमें हिस्सा लेना चाहेंगे और हिंदुस्तानी टेलेविजन में पहली बार ये लोकेशन इसमें कुछ शूट किया जा रहा है और वही सिर्फ इसलिए क्योंकि महाणा मेवार चाहे जेबल ट्रस्ट और उनके ट्रस्टी मेरे आनुज मेरे सखा मेरे अभिन मित्र स्वी लक्षाज सिंग मेवार जो हिंदी का विताओं के नकेवल समर्थक है बलकि उनकी संजक्षन के लिए हमेशा आगे रहते हैं और ये पीडी जो हमें विश्वास दिलाती है कि आने वाला कल उनका विताओं का है जो आपके चहरों पे तबस्व बनके खेलेगी आने वाला कल उनस अलफाज का है जो हमें जीवन के खुशी प्रदान करेंगे आने वाला कल उन शब्दों का है जो हमें जीवन की दिशा देगी आने वाला कल उनका आफियों का है जो जीवन को जीवन बनाएंगे और आने वाला कल हमारा है हिंदुस्तान का है वा भाई वा तो वा भाई वा मैं आपका स्वागत करता हूं आपका दोड़ शेलेश लोड़ा हूर यह जो मेवार विशेश देवाली विशेश यह जो पूरा हफता है 23 अक्टोबर से 30 अक्टोबर तक हम यहाँ पे उदाइपुर में शूट करें हमारे साथ वो तीन लोग मौझूद है आज के इस एपिसोड की खास बात यह है कि तीनों ही वो है जो वाँ भाई वाँ के पहले 100 ए लिखाते हैं और अपनी पनी रहा खुद चुनना भी जानते हैं गौरव चोहान मुल्तवीदस के कवी हैं लेकिन हर विधा में वो लिखते हैं दीपक पारिक हमारे हास से का एक ऐसा सहज सा नाम है जो जब कविताएं पढ़ता है तो लोगों के दिलों पे छा जाता है और कि मेवाड के शिश है तो हमारे साथ मेवाड से हैं भीलवाड से हमारे बीच में दीपक पारिक है सतना से हमारे बीच अपूर्वा चातुर्वेदी है और एटावा के गौरव चोहान है जोर्दा तालियुस हम इंका स्वागत करते हैं और आईए सब पहले आज की बात करने के लिए बढाना चाहता हमारे बीबड़ा से दीपक पारिक आप सब को नमस्कार करता हूं और सेले सरकाँ और शेमरु चैनल का बहुत बहुत आभार मुझे यहां आने का पुने मोका दिया एक कविता है जो आपके बीच में रह रहा हूं की यह जानने की जरुत नहीं कि आपका भाग्य कैसा है यह जानने की जरुत नहीं कि आपका भाग्य कैसा है आप बहुत भागेशाली हैं अगर आपकी जेब में पैसा है पैसा है तो दुनिया आपकी दीवानी है पैसा है तो बड़ापे में जवानी है होटों की मुस्कराहट पैसे की महरबानी है होटों की मुस्कुराहट पैसे की महरवानी है और जादा पढ़ने लिखने की जरूत ही नहीं है पैसा है तो आप बहुत बड़े ग्यानी हैं पैसा है तो बुड़ा पे तक शादियां होती रहती है पैसा है तो बुड़ा पे तक शादियां होती रहती है पैसा है तो लड़कियां तुरंत I love you कहती है पैसा है तो उजडे चमन में फूल खिल जाएंगे पैसा है तो सेवा करने के लिए दत्तक पुत्र मिल जाएंगे पैसा है तो वैसे ही सब के बाप बन जाएंगे और बड़े-बड़े कारेक्रमों के मुक्यतिती भी आप बन जाएंगे पैसा है तो आपके हिलने से देश हिलेगा पैसा है तो विधायक का टिकट मिलेगा कितना भी बे सुरा गाओ मगर सुरों के सदे हो पैसा है तो कोई नहीं कहेगा कि आप गधे मिलेगा वाँ कोई नहीं कहेंगा कि आप बोलने में हकले हो पैसे होंगे तो कोई नहीं कहेंगा कि आपके सिर में बाल नहीं है आप टकले हो ना जीवन में कोई तकलीप रहेगी ना जगड़े मिलेंगे पेसे वालों के द्वार पर बड़े बड़े विद्वान याचक बनकर ख़ड़े मिलेंगे काम भले जाणवरों जैसे हो लोग देउता कहेंगे अगर जेब में पेसे हो खूब सूरत हीरोई इने खूब सूरत हीरोई ने नजदीक आकर हाथ मिलाती हैं पैसे वालों की 40% बीमारियां तो ऐसे ठीक हो जाती हैं यह हाथ पेर पतले होने के बाद भी भुजाओं में जोर रखते हैं पैसे वाले घर वाली के अलावा एकाद सेटिंग और रखते हैं यह पैसे खर्च करके इजद वालों की इजद खराब करवा सकते हैं खुद आपके रिष्टेदार पैसे खर्च करके आपको वाड मेंबर का चुनाव हरवा सकते हैं लेकिन एक बात जिस ने सब के मन को चुआ है, इतिहास में नाम पैसा एकहटा करने वालों का नहीं, पैसा खर्च करने वालों का हुआ है. पैसा खट पर जब आदमी की जान लेने को अड़ा था तब आपके सिरहाने आपका भाई आपका परिवार आपका दोस्त खड़ा था और पैसा पैसा बैंक में पड़ा था कि अबार दीपर उने जीवन के यथार्थ को विल्कुल पश्ट धंक से हम सब के समक्ष रख दिया ऑगर पैसा होगा तो आपकी इज़त पर पत्थर नहीं उछा ले जाएंगे अगर पैसा होगा तो आपकी हिज्जत पे पत्थर नहीं उचा ले जाएंगे पैसा होगा तो आप हर व्यक्तित्वारा संभाले जाएंगे पैसा होगा तो आप हर व्यक्तित्वारा संभाले जाएंगे पैसा होना इसलिए ज़रूरी है मेरे भाई अगर पैसा होगा तो बुड़ापे में घर से नहीं निकाले जाएगी तो कि लोग अब रिश्टों का ख्याल नहीं रखते हैं पैसों का ख्याल रखते हैं लेकिन पैसा हर चीज नहीं कर सकता है वो क्या धनी होगा जिसके पास धन है हमारे पास तो शब्द है और एक एक शब जो मूलिबान है वो अनमोल है उनसे जादा धनी तो हम लोग है जिसके पास कलम की ताकत है और एक ऐसी रचनाकर को बलाना चाहता हूँ जो हर विधा में सिद्ध हस्त है आओ गौरफ चौहान जुरदार तालियों के साथ अजिए बहुत बहुत बढ़ा कभी गौरफ चौहान हूँ अच्छा पर अपनी पतनी के खर्चों से परेशान हूँ हर किसी का मुकदर खाली नहीं होता हर कोई किसी दर का सवाली नहीं होता कुछ हम जैसे हैं जो दुख भोग रहे हैं हर पती शैलेश जी जैसा सौबागिशाली नहीं होता तो सर मैं अपनी पतनी के खर्चों से परेशान हूँ उसे एक अपील कर रहा हूँ जितने पती मेरे सामने बैटे हैं वो ये गाना याद कर लें और घर पर जाकर पतनी को सुना है अच्छा बड़ी है में गाइया ऑबाबु मेरी कम है कमाईया ऑबाबु मेरी कम है कमाईया घर चाकड आले मेरी जाने जा बड़ी है कमाईया ओ बाबु मेरी कम है कमाईया खर्चा घटाले मेरी जाने जाँ बड़ी महगाईया राशन का टेंशन है पिजली का बिल भरू क्या करू समझ ना आए सेलरी का आदा खर्चा तुम्हारे पेड़ी क्योर मैंनी क्योर में ही चला जा फेशियल कराईया फेशियल कराईया हेयर हाईलाइटिड कराईया घर्चा घटाले मेरी जाने जाँ बड़ी महगाईया पड़ो सन की देखा देखी साड़ी ना लाओ अपने पती पे थोड़ा तरस तो खाओ हो सके तो साइड अपनी खाहिश लगा लो हो सके तो सस्ती नेल पॉलिश लगा लो तेटु गुदुवाईया तेटु गुदुवाईया थ्रेडिंग कराईया खर्चा घटाले मेरी जाने जाँ बड़ी हैक में गाईया और अगली बंगती यह सर आपका भी दर्द होगा अरे पिकेड़े बजट में तु हर मन्त माईके से अपने रिष्थेदारों को पुलाए तेरा भाई साइक लिके लाइक नहीं है मेरी बाईक पिछोरिया गुमाए जब जब आईयां कि बटुए से पैसे ही चुराईयां उसको समझा ले मेरी जाने जाँ बड़ी में हैं गाईयां ओ बाबु मेरी खम हैं कमाईयां घर जाखटा ले मेरी जाने प्राइवेट नोकरी का मारा पती हूँ पतनी किस दिके आगे हारा पती हूँ ताल ठोकने से अब तो ताली भली है बीबी के नकरों से तो साली भली है जब मुसकाईयां जब मुसकाईयां ओ दिल को चैन दिलाईयां ऐसी हो जाएं सब लुगाईयां बड़ी महंगाईयां ओ बाब मेरी खम है कमाईयां खर्चा घटाले मेरी जाने जान जारच है? वाँ AGारोव वाँ जो महेंटाई करना तुम ने किया सही बात है बीबी यहाँ सिर्फ खार्टे ही भूट कुछ रटी है जैसे एक पती अपनी पीपी से कर दर फोटो खेचो तो जब वो खेची दी ते बोले, क्या खीचा है, तुमने इसमें इसमें कुता भी आ रहा है तो मेरे पीछे, ये तो नहीं आना चाहिए ना तो बोले, इसमें ते क्या दिक्कत है तुम फोटो डालो सोशल मीडिया पे, तो लिख देना, मैं आगे वाला हूँ अब बेचारे पती का तो हाल ही ऐसा है और अब वो लड़की वो यूवती जो इंतजार कर रही है कि कब उसका नमबर आगा ये उस उम्र की लड़की है जब सारे भाव जो हैं, वो नगडने हो जाते हैं और एक ही भाव बसता है, वो भाव होता है महबत का वो लड़की जब दरपन देखना शुरू कर देती है वो लड़की जब दरपन देखके इतराती है वो लोड़की जो किसी की मुस्कुराइट पे फिदा हो जाती है वो लोड़की जो याद करती है किसी को और याद करके बैठे बैठे मुस्कुराती है वो लोड़की जो खाली कागर्स पे बैठे पेंसे लकीरे खीषती है और अन लकीरों में उसका नाम होती है जिसका नाम मुझ से लेना नहीं चाहती वो लड़की जिसके लबों पे हसी होती है किसी के नाम की वह से याने कि उस उम्र की मुखपत को लेकर आ रही है आप पूर्वा चत्रवेदी जोड़ा था लिस वागत कर कि नीद आती नहीं आँख में खौब है एक लम्हा जो ठहरा वो नायाब है शर्त है राह है चाह है पुरसर शर्त है राह है चाह है पुरसर प्यास है और दरिया में सैलाब है आए हाए क्या पात है और ये भी सुनिएगा कि मुझे जब भी नकारा है किसी ने दिया मुझे को सहारा है किसी ने और बहुत दिन बाद आसु झर रहे हैं बहुत दिन बाद आशू जहर रहे हैं, मेरे सर को दुलारा है किसी ने यहाँ दरिया क्यों बदला हुआ है, यहाँ दरिया निहारा है किसी ने और बहुत इत्रार ही है एक लड़की यह तो समने नकरे उठाए होंगे कि बहुत इत्रार ही है एक लड़की, क्या जुल्फों को सवारा है किसी ने और यह भी सुनियेगा, कि जहां महमा में थी गिंती हमारी जहां महमा में थी गिंती हमारी, कहां हमको हमारा है किसी ने और जनम दिन अब मनाते ही नहीं है मेरा सदका उतारा है किसी ने बहुत बहुत धन्यवाद बहुत शुक्लिया क्या बात है अपो बहुत बढ़िया क्या बात है जब भी मुझे नकारा है किसी ने दिया है मुझे सहारा किसी ने वा नीली आखें अंग्रेज होने की निशानी ही नहीं आँख पे जोर से मुक्का मारा है किसी ने लेकिन मझे बढ़ी खुशी है क्योंकि ये तीन वो कवी है जो वा भी वा के जो प्रथम सो एपिसोड से हमने चुने क्योंकि इन तीनों ने अपना एक अलग स्थान बनाया और अपुर्वा तो बहुत नई है उसे उमीद भी नहीं थी कि मेरे पास कभी शो से फोन आएगा लेकिन फोन पहुंचा वाई और तुमने बहुत अच्छा पड़ा अपुर्वा और दीपक और गौरवापती नों ने गमाल कर दिया मैं आपके लिए कहना है जाता हूँ वा भी वा और पारते हैं आगे हमारे उस सेग्मेट की और इसका नाम है कहान ही थोड़ी इल्मी है अरे भाप भाइवा भाप भाइवा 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 अरे खोड़े पर दोड़ते वे आये पहरा पानुजी है और संज्या खान सावेश है आखिए दिमाग में कुछ आता है य डाकू देखा है तो मैं तो चंबल का रहने वाल हुँ तो मुझे चंबल नज़र आ गया याद आ गया सर जी दरश्षी यह हो सकता है कि ना प्यास की दम पे ना भूग की दम पे ना तिजोरी की दम पे ना संदूक की दम पे और ड़के देखा था किसी film एफिलम का नाम में भूल के, लिकना, बहुत अगा सा वो देखने के बाद, वो हसने वाला दुण था नहीं, हासे का दुण नहीं था, तकार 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 की जब आ है वैं भूल गया यह शर्मिला टाइब तकार मुझे याद नहीं है बिल्कुल हिरोइन कुए लेकिन प्रान साब ते अच्छे से याद है इतनी तेजीब उस डाकू में के लौगी का पीछा दॉरते दॉरते कर रहे हैं और जब तकार तकार कहता है शेर सुनाने को दुख में कहता है शेर सुनाने को शर्म नहीं आती जमाने को दुख में कहता है शेर सुनाने को शर्म नहीं आती जमाने को उसको फुरसत नहीं के शेर सुने तो हम भी खाली कहां सुनाने को लेकिन हम लोटे गयार कहेंगे वा भाई वाई झाल